और राहुल गांधी को लोग पसंद करते हैं, एक प्रधानमंत्री के रूप में देखते भी हैं। भारत जोड़ो यात्रा के नाम पर राहुल गांधी का चेहरा अच्छा हुआ। देखिए, सबसे बड़ी बात है लोकसभा चुनाव के अंदर जो पहले मोदी लहर होती थी दो हज़ार चौदह में और उन्नीस में, वो मोदी लहर खत्म हो चुकी है। लोग समझ चुके हैं कि मोदी मोदी लहर जो है ना, ये मोदी पनौती लहर है।
लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, ऐसे में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का जिक्र हर जगह पे बार बार हो रहा है, चाहे वो जनता को साथ में लेकर चलना हो, चाहे वो जोड़ना हो, ये लगातार जो है वो चर्चा में रहा। लेकिन अगर बात की जाए भारत जोड़ो यात्रा की तो फैजल का नाम भी आपने सुना होगा, राहुल गांधी के डुप्लीकेट माने गए और लगातार भारत जोड़ो यात्रा भी करी। तो फैजल जी, सबसे पहले तो भारत जोड़ो यात्रा से शुरुआत करते हैं कि आपने भारत जोड़ो यात्रा जो है वो की, राहुल गांधी जो है वो यात्रा से काफी चर्चाओं में रहे, क्या कहेंगे?
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा एक इतिहास की वो यात्रा रही है जो उसे कभी कोई इतिहास अलग दिखा नहीं सकता, क्योंकि विश्व का ऐसे पहले नेता राहुल गांधी बने हैं जिन्होंने इतनी लंबी यात्रा की, पहले भारत जोड़ो यात्रा, फिर उसके बाद भारत जोड़ो न्याय यात्रा। तो राहुल गांधी की छवि वो बनी है जो पहले जो पहले थी उसके उलट छवि बन चुकी है राहुल गांधी की। आज राहुल गांधी एक पीएम पद के दावेदार हैं और राहुल गांधी को लोग पसंद करते हैं, एक प्रधानमंत्री के रूप में देखते भी हैं। जो राहुल, जो लोग गरीब हैं या अपने अपने कमाई से क्वालिफाइड है, कम है, तो वो लोग राहुल गांधी को पसंद करते हैं, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि राहुल गांधी जो है वो एक विजनरी इंसान है, पढ़े लिखे इंसान है, और वो जो है राहुल गांधी अगर पीएम बनते हैं तो राहुल गांधी देश की तकदीर और तस्वीर बदल सकते हैं। तो इसीलिए राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सक्सेसफुल रही और भारत जोड़ो यात्रा के नाम पर राहुल गांधी का चेहरा अच्छा हुआ।
फैजल, कैसा आ, कैसा जो है वो उस वक्त महसूस करते थे जिस वक्त आपको राहुल गांधी का डुप्लीकेट कहा जाता है, राहुल गांधी कहा जाता था? कुछ ऐसा वाक्य जो उस वक्त का यादगार रहा हो भारत जोड़ो यात्रा के वक्त?
देखिए, ऐसे बहुत वाक्य हैं, बहुत ज़्यादा वाक्य हैं, लेकिन दो चार वाक्य कुछ ज़्यादा चर्चित रहे हैं। जैसे मैं राहुल जी चल रहे थे, उनसे आगे चल रहा था मैं, तो मेरे पीछे करीब ढाई सौ तीन सौ लोग चल रहे थे। मुख्यमंत्री थे, पूर्व मुख्यमंत्री उत्तराखंड के, तो वो कुर्सी लगाकर साइड में बैठे हुए थे, बीस तीस लोग उनके साथ खड़े हुए थे। तो वो मुझे राहुल गांधी समझ बैठे और उठ के बोले, राहुल जी नमस्कार। मैं खुद अचंभे में रह गया कि राहुल जी मुझे यूँ समझ रहे हैं। अब मैंने भी नमस्कार बोला, मैं बोला सर मैं राहुल गांधी नहीं हूँ, मैं उनका हमशक्ल हूँ, फैसल चौधरी मेरा नाम है। तब वो मुझे पहचाने। उसके बाद फिर वो मुझे एआईसीसी के अंदर मिले, बोले भाई मेरे सामने मत आया करो तुम, मैं धोखा खा जाता हूँ हर बार, अब मेरी आँख कमज़ोर हो चुकी हैं। तो ऐसे बहुत वाक्य होते हैं।
फैजल जी, अगर बात की जाए लोकसभा चुनाव की तो लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से अलायंस का गठबंधन के साथ जो फाइट कर रहे हैं, जो कैंडिडेट कर रहे हैं, और बिल्कुल सही बात है कि आज जो मीडिया के लिए एक इनविटेशन यहाँ पे डॉक्टर उदित राज ने रखा, उसके बीच में उन्होंने एक चीज़ बताई कि लोगों में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन जो रहेगा वो चुनाव चिन्ह को लेके रहेगा, तो उसको लेके कैसे अवेयर किया जाए, कैसे जो है वो बताया जाए, सबसे बड़ी चुनौती है। क्या लग रहा है लोकसभा चुनाव में चुनौती, सात सीटों की बात हो रही है, अरविंद केजरीवाल का जेल से बाहर जमानत पे आना, क्या समीकरण बदलेगा इस बार वोटिंग का, चुनावों का?
देखिए, सबसे बड़ी बात है लोकसभा चुनाव के अंदर जो पहले मोदी लहर होती थी दो हज़ार चौदह में और उन्नीस में, वो मोदी लहर खत्म हो चुकी है। लोग समझ चुके हैं कि मोदी मोदी लहर जो है ना, ये मोदी पनौती लहर है। वो पनौती दो देश को लगाना नहीं चाहते लोग। वो लोग समझ चुके हैं कि ये जो है सिर्फ धर्म के नाम पर, गाय गोबर के नाम पर वोट मांगते हैं और कुछ नहीं करते हैं। और देश के अंदर अगर बात की जाए दिल्ली की, तो दिल्ली के अंदर सातों सीट मजबूती चुनाव लड़ रहे हैं इंडिया अलायंस। और रही बात अरविंद केजरीवाल के छूटने की, तो अरविंद केजरीवाल बिल्कुल सही टाइम पर छूटे हैं और चुनाव से पहले छूटने का मज़ा ये देंगे ज़रूर और बीजेपी को इसका मज़ा चखाएंगे ज़रूर। और इलेक्शन के बाद नरेंद्र मोदी और तमाम इनके टीम जेल के अंदर मिलेगी, क्योंकि इन्होंने घपले ऐसे ऐसे कर रखे हैं बहुत तगड़े वाले। ये इस चीज़ से नहीं घबरा रहे कि गवर्नमेंट हमारी उतर जाएगी, ये इस चीज़ से घबरा रहे हैं कि अगर हमारी गवर्नमेंट उतर गई तो हमने इतने बड़े बड़े घोटाले किए हुए हैं, वो खुल जाएंगे तो हमारा क्या होगा।
जी बहुत बहुत धन्यवाद फैजल जी। तो देखिए लगातार जो है लोकसभा चुनाव को लेके हम अपडेट दिखा रहे हैं, हम आपको दिखा रहे हैं कि राहुल गांधी के हम शक्ल जो है फैजल, वो हमें दिखे, हमने उनसे बातचीत करी लोकसभा चुनाव को लेके, उनसे हमने उनकी राय को जाना। उनका कहना है कि सातों की सातों सीटें दिल्ली में जो है वो अलायंस जीतने वाला है। अब ये तो नतीजे ही बताएंगे, तब तक के लिए बने रहिए, देखते रहिए saugandh tv।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।